हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल, आज मैं आपके लिए टू कलर का बहुत ही प्यारा सा सुन्दर सा डिजान लेके आई हूँ, इस डिजान को बुनने के लिए मैंने ये एक रेड कलर लिया है और एक वाइट कलर लिया है, ये मेरी वर्धमान वाली नॉर्मल बूल है अगर आप इसको वर्धमान ओस्वाल ये फोर पलाई वाली वूल है, वर्धमान ओस्वाल रैबिट गंगा में बुनना चाहते हैं तो आप यहां पे दस नंबर की सलाई यूज कीजीगा, और आप इसको बुनना चाहते हैं थ्री पलाई में तो यहां पे आप नो नंबर की लाई उज कीजीगा तो बहुत ही अच्छे से डिजाइन हमारा बन के आएगा और बनाना बहुत ही आसान है तो इस चलिए फ्रेंट्स देखते ही ये डिजाइन हमें कैसे बनाया गया है तो इस डिजाइन को बुनने के लिए मैंने यहां पे यह 8 के multiple में फंदे डार ले हैं और एक फंदा पलस किया है जैसे पहले 8 गिनेंगे फिर से 8 फिर से 8 ऐसे गिनते जाएंगे last में हमारा एक फंदा रहना चाहिए तो मेरा यहां पे base color red है यह मैंने border बना लिया है एक उल्टे एक सीधी का दो सलाई मैंने plan बुनी है एक सीधी एक उल्टे अब हम डिजाइन बनाना शुरू करेंगे design बनाने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe ने किया है और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो please channel को subscribe कीजिए और bell icon को press कीजिए और design वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like कीजिए friends group में share कीजिए तो चलिए इसको बुनना शुरू करते हैं बहुत ही प्यारा डिजाइन बन के आएगा इसको हम आपको step by step बनाना बताएंगे तो यह यहाँ पे दो सलाई border की बुनने के बाद अब यह हमारी तीसरी सलाई है यानि डिजाइन की first row है तो यहाँ से हम एक फंदा white बनाएंगे फिर दो फंदे red बनाएंगे एक दो फिर से तीन फंदे white के बनाएंगे एक दो तीन फिर दो फंदे red के बनाएंगे फिर एक फंदा white का बनाएंगे अब देखे फ्रेंट से ध्यान दीजेगा स्टार्टिंग का एक फंदा छोड़के और जो यह 8 फंदे हैं इनहीं को हमने बार बार रेपीट करते जाना है यह फंदा छोड़ेंगे और आगे के 8 फंदे बुनेंगे फिर से 2 फंदे रेड, 3 वाइट, 2 रेड, 1 वाइट, तो अब फिर यहां से फिर से ऐसे ही बनाएंगे 2 फंदे red के 3 फंदे white के 1 2 3 फिर फंदे red के 1 फंदा white का तो देखे फ्रेंट्स यहां से लेके और यहां तक 8 फंदे फिर से repeat हो गए तो ऐसे ही repeat करते भी इस पूरी रो को complete करेंगे तो यह हमारी first row बनके complete होई 8 फंदे हमने बार-बार repeat किये first फंदे को छोड़के और यहां तक यह 8 फंदे बार-बार repeat करते जाएंगे 2 red, 3 white, 2 red, 1 white अब आएंगे second row पे तो यहां पे ध्यान दिजीगा जो यह white फंदा है इसको हम red बनाएंगे तो एक फंदा red का फिर एक फंदा white का फिर दो फंदे red के फिर एक फंदा white का फिर दो फंदे red के फिर एक फंदा white का और फिर एक फंदा red का तो दिखे फ्रेंड स्टार्टिंग का एक फंदा छोड़के और जो ये आठ फंदे हैं एक वाइट दो रेड एक वाइट दो रेड एक वाइट एक रेड तो ये आठ फंदे हम बार बार रिपीट करेंगे तो फिर से ऐसे ही करेंगे जैसे यहां पर है एक white, एक white, दो red, फिर से एक white, फिर से दो red, फिर से एक white और एक red तो देखे friends यह हमारा फिर से एक repeat complete हुआ, यहां से लेके यहां तक, एक white, दो red, एक white, दो red, एक white, एक red, इन्ही को फिर से repeat करते हुए पूरी row को complete कर लेंगे अब आ गए हम सीधी तरफ तीसरी सलाई में, तो यहां पर दो फंदे red के, एक, दो, फिर एक फंदा white का फिर तीन फंदे red के, एक, दो, तीन, फिर एक फंदा white का, फिर तीन फंदे red के, एक, दो, तीन, तो देखें फ्रेंट्स, इस दो फंदों को छोड़ के, यह starting के दो छोड़ के red और आगे के जो ही है, एक white, तीन red, एक white, तीन red, इन्हे ही आठ फंदों को हम फिर से repeat करेंगे, फिर से बनाएंगे, एक white, तीन red, एक, दो, तीन, फिर से एक white, फिर से तीन red, तो ऐसे ही करते भी है पूरी रोग को हम complete कर लेंगे, ऐसे ही repeat करते जाएंगे, एक वाइट तीन रेड एक वाइट तीन रेड आठ फंदों का डिजाइन है ऐसे ही आठ आठ फंदे रिपीट करेंगे और सलाई को कम्पलेट करेंगे अब आ गई हम रोंग साइड में फोर्थ रों में तो यहाँ पे देहन दीजेगा फिर से तीन फंदे रेड के एक दो तेन फिर एक फंदा वाइट का फिर से एक फंदा रेड का फिर से एक फंदा वाइट का फिर दो फंदे रेड के एक दो फिर से एक फंदा वाइट का फिर से दो फंदे रेड के तो देखे फ्रेंट्स द्यान दिजेगा यहाँ पे ये तीन फंदे छोड़ गे स्टार्टिंग के और जो आगे के आठ फंदे हैं इन्ही को फिर से रिपीट करेंगे ये स्टार्टिंग के तीन छोड़ेंगे फोर्थ रो है एक फंदा वाइट एक रेड एक वाइट दो रेड एक वाइट दो रेड तो ऐसे ही बनाएंगे फिर से तो फिर से ध्यान दिजेगा एक फंदा वाइट एक फंदा रेड फिर से एक फंदा वाइट फिर से दो फंदे रेड फिर से एक फंदा वाइट और दो फंदे रेड के तो फिर से इने ही फंदों को 8 फंदों को repeat करेंगे यहां से यहां तक एक फंदा white, एक red, एक white, दो red, एक white, दो red ऐसे ही करते भी इस पूरी रों को complete करेंगे अब आ गई हम सीधी तरफ पांच विशलाई में यानि फिफ्त रों में तो यहां पे दो फंदे white के बनाएंगे, एक, दो, फिर से दो फंदे red के बनाएंगे, एक, दो, फिर से एक फंदा white का बनाएंगे, फिर दो फंदे red के बनाएंगे, एक, दो, फिर से तीन फंदे white के बनाएंगे, एक, दो, तीन अब स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़के और जो आगे के ही ये आठ फंदे इनहीं को रिपीट करेंगे स्टार्टिंग के दो छोड़ेंगे पांचमी सलाई है फिर से दो रेड बनाएंगे एक वाइट दो रेड तीन वाइट फिर से ऐसे ही रिपीट करेंगे तो दो रैड बनाएंगे एक दो फिर एक वाइट बनाएंगे फिर से दो रैड बनाएंगे एक दो फिर से तीन वाइट बनाएंगे तो ये हमारा दूसरा repeat complete हुआ तो आप फिर ऐसे ही यहां से यहां तक यह आगे के यहां से यहां तक फिर से इनी 8 फंदों को repeat करेंगे अब आ गई हम wrong side में चटी सलाई में तो धहन दिजीगा यहां पे 1 फंदा white, 2 फंदे फिर red के एक, 2 फिर से एक white फिर से एक red फिर से एक white फिर से दो red एक और दो तो दिखे फ्रेंट्स अब टोटल यह 8 फंदे हैं इसमें कोई फंदा छोड़ना नहीं है इने ही 8 फंदों को बार बार repeat करेंगे एक white, 2 red, एक white, 1 red, एक white, 2 red तो ऐसे ही ही 8 फंदों को फिर से repeat करेंगे तो फिर से एक white, 2 red, 1, 2 फिर से एक white, 1 red, फिर से एक white और फिर से 2 red तो इने ही 8 फंदों को बार बार repeat करेंगे जो स्टार्टिंग के 8 फंदे हैं नहीं 8 फंदों को बार बार repeat करते वे 6 फंदों को पूरा करेंगे अब आ गई हम सीधी तरफ साथ मिशलाई में तो अब यहाँ पे 2 फंदे red के बनाएंगे एक और दो फिर एक फंदा white का बनाएंगे फिर 3 फंदे red के बनाएंगे एक दो तीन फिर से एक white का बनाएंगे फिर से तीन red के बनाएंगे एक दो तीन तो देखें फ्रेंट स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़के यह दो फंदे छोड़के आगे के 8 फंदे बार बार repeat करेंगे एक white तीन red एक white तीन red ये 8 फंदे फिर से repeat करेंगे, फिर से 1 फंदा white, 3 फंदे red, 1, 2, 3, फिर से 1 white, फिर से 3 red, 1 white, 3 red, 1 white, 3 red, ऐसे ही बनाती भे इस पूरी रो को complete करेंगे, अब आ गए wrong side में 8 फिसलाई पे, तो देखी यहाँ पे 1 फंदा red बनाएंगे, फिर 1 फंदा white बनाएंगे, फिर से 2 फंदे red बनाएंगे, फिर 1 फंदा white बनाएंगे, फिर से 2 red के बनाएंगे, फिर से 1 white का बनाएंगे, फिर से 1 red का बनाएंगे, फिर से 1 white का बनाएंगे, तो देखे फ्रेंट्स ध्यान दिजेगा आठमी सलाई है स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़के एक रेड एक वाइट छोड़के और आगे के आठ फंदों को बार बार रिपीट करेंगे तो फिर से हम यहाँ पे दो फंदे रेड के बनाएंगे एक दो फिर से एक फंदा वाइट फिर से दो फंदे रेड के फिर एक वाइट फिर एक रेड फिर एक वाइट तो देखे फ्रेंट्स ऐसे ही इनही आठ फंदों को बार बार रिपीट करेंगे दो रेड एक वाइट, दो रेड एक वाइट, एक रेड एक वाइट इन्ही आठ फंदों को बार बार रिपीट करते हुए स्लाई को पूरा करेंगे अब आगए हम सेदी तरफ नो दो दिविएं तो ध्यान दिजिएगा एक फंद वाइट दो फंदे रेड से एक दो फिर तीन वाइट के एक दो और तीन फिर से दो फंदे रेड के एक दो फिर से एक फंदा वाइट का दो फंदे रेड के एक दो अब जो ये starting का एक फंदा छोड़ के आगे के ये 8 फंदे 3 और 3,4,2,8 ये एक फंदा छोड़ के इन्हीं 8 फंदों को फिर से repeat करेंगे तो फिर से 2 फंदे red के 1,2 फिर से 3 white के 1,2,3 फिर से दो red के एक दो फिर से एक white का तो देखे friends यहां से लेके और यहां तक दो red तिन white, तो red, एक white ऐसे ही repeat करते भिये पूरी सलाई को complete करेंगे अब आगई हम wrong side में 10 में सलाई पो तो यहां से हम अपना white color cut करेंगे और अब इस रेड कलर से इस पूरी सलाई को हम उल्टा बनाएंगे ऐसे पूरी सलाई को उल्टा बनाते हुए पूरा करेंगे यहां से वाइट कलर को हमने कट कर लिया है और अब हम यहां से रेड कलर से बनाते जाएंगे तो देखे फ्रेंट्स दस सलाई हमारी कमपलेट हो चुकी है और हमारा बहुत ही सुन्दर सा यह डिजाइन टू कलर में बनके आ गया है आप इसको बच्चों के प्रोजेक्ट में जैसे डालेंगे बूर्डर बनाने के बाद तो बहुत ही सुन्दर लगेगा मूड़े के गटाई करने के बाद फिर डालेंगे फिर भी यह बहुत ही सुन्दर लगेगा बीच में आप इसको प्लैन बुन सकते हैं या छोटे छोटे ये ऐसे डिजाइन डाल के बीच में उपर फिर ये बेल डाल सकते हैं बहुत ही प्यारा डिजाइन बन के आएगा जितना देखने में सुंदर है बनाने में उतना ही आसान है मैंने आपको ये step by step समझा दिया है ताकि आपको कोई परेशानी ना हो तो देखे फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये डिजाइन पसंद आया हो color combination पसंद आया हो, मेरी वीडियो पसंद आया हो मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लेज वीडियो को like कीजिए, फ्रेंड्स गुरूप में share कीजिए और चैनल पे नई हैं तो प्लेज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए और कमेंट सेक्षन में बताईगा कि आपको हमारा ये डिजाइन कैसा लगा थेंक्यो